दोस्तों संदीप जी आये हैं चेनल में आपका स्वागत है काफी समय बाद लगबग 2-5 साल बाद में मैं वापस एक वीडियो बना रहा हूं ट्राइबर की और आज इसी तरह हम मेरी फैमिली के साथ आप देख सकते हैं आठ हम फैमिली मेंबर्स हैं उनके साथ मैं आज करीब 700 या 800 किलोमेटर की जर्णी करने जा रहा हूं ट्राइबर में और उसी के लिए हम निकले हैं रात तक वापस शायद हो सकता है देर रात तक वापस गर पोँचे हैं बुदेपूर से कुछ दूर निकले हैं और आज हम जा रहे हैं आप देख सकते हैं अभी तक इस गाड़ी में मेरे को कोई प्रॉब्लम उब्जर नहीं होई क्योंकि कई मेरे पास कमेंट आये थे कई मेरे पास कमेंट आये थे कि आप दो साल, डई साल हो गए है गाड़ी को तो इसका क्या performance है, क्या है तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इस गाड़ी का performance काफी अच्छा है कहीं मुझे अभी पिछले दो, डई साल में कोई problem नहीं आई सिवाए सिर्फ जो free service है या paid service है वो मैंने कर वही है और उसके अलावा कोई ज़्यादा expenses नहीं आए है और गाड़ी चलने में अभी भी अच्छी है बहुत अच्छी चल रही है ये वीडियो बनाने का मेरा उत्शी ही है कि आप सभी ने comment करके बताया था या पूछा था कि काफी समय हो गया आपकी कोई वीडियो नहीं आई है अब दो साल बाद ट्राइबर का क्या performance है आप वो हमें बताईए तो आज मैं इसी लिए ये वीडियो बना रहा हूँ आप देख सकते हैं काफी मैं उदेपूर से करीब काफी दूर जा रहा है ये देखिए ये वीडियो है वुदेपूर के आसपास की पहाड़ियों का जो आपको रेर ही मिलता है दूसरी जगे यहां देखिए सामने काफी अच्छा वीडियो है आपको एक बात और बताना चाहूँगा कि अभी तक जो expenses मैंने किये सर्विस में पैट सर्विस में या oil change करवाने में वो लगबग 6-7 जार उपए मैंने अभी तक बे की है इस गाड़ी में अदरवाइस इस पेट्रोल डलवाया है और गाड़ी बहुत अच्छा performance देती है कहीं कोई problem नहीं है आराम से मैंने इस गाड़ी को fast भी चलाया है slow भी चलाया है हर स्पीड पे इसको देखा है तो कहीं ऐसी कोई problem मेरे को observed नहीं हुई है अभी हम जहां से गुजर रहे हैं वो काफी पहाड़ी शेत्र हीली एरिया है काफी मोड है और काफी डलान है काफी चड़ई है उस पर मेरे को कहीं भी गेर चेंज करने की एस सच कोई आवशकता है या requirement नहीं हुई है इसी ली एक 5th गेर में गाड़ी चल रही है passenger आपको पता ही है या मेरी पूरी family करीब 8 members हैं जो अभी गाड़ी में चल रहे हैं यह देखिए आगे अभी एक हम के में से निकले थे सेकंड टरनल फिर से आ रही है एक टरनल हम प्रोस कर चुके हैं एक टरनल वापस आ रही है यह सब उदेपूर के आज पास का सुन्दर एरिया है जो भी driver के साथ-साथ मैं वो भी explore कर रहा हूँ और आपको उसकी भी जानकारी दे रहा हूँ आप कभी भी उदेपूर बढ़ा रही हैं देखिए उदेपूर कैसा है आपको बहुत अच्छा लगेगा इस्पेशली जो लोग पहली बार आ रहे हैं उनके लिए तो बुदेपूर चन्नत है और भी दोस्तों अगर आपको किसी भी प्रकार की driver में किसी भी चीज की कोई भी आपकी पेरी हो तो आप मुझे इस वीडियो के comment में जरूर दीजिएगा ताकि मैं आपको उसका डीटेल दे सको और आगे और भी मैं वीडियो उस पर बना सको यही केते हुए मैं अपनी जो वीडियो यक खत्म करता हूँ, फिनिश करता हूँ आप मेरे अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो आप इसे लाइक कीजिएगा शेयर कीजिए और मेरे चैनल को दोस्तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए इसी तरह के वीडियो लेकर मैं आपके पास आता रहूँगा धन्यवाद धन्यवाद धन्यवाद